दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं angiography क्या होती है, Angioplasty क्या होती है, echo cardiogram क्या होता है और ये सारे प्रोसीजर कहाँ कहाँ किए जाते हैं। तो शुरुआत करते हैं हम angiography से। ये आपको दिखाई दे रहा है, इसे कैथ लैब बोलते हैं। यहाँ पर एक कंप्यूटराइज स्क्रीन हो, स्क्रीन होती है और एक सी आर मशीन होती है और एक टेबल होती है। यहाँ पेशेंट को लेटा करके और डाई का इस्तेमाल करके, रेडियो ओपेक डाई का इस्तेमाल करते हैं और डाई का इस्तेमाल करके उसके ब्लड में डाल दिया जाता है पेशेंट के में डाई, जो कि डाई ब्लड से होती हुई हार्ट तक पहुंचती है और हार्ट की कोरोनरी आर्टरी की इमेज हम एक्सरे के माध्यम से और डिजिटल स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि हार्ट की जो कोरोनरी आर्टरी वो किस तरीके की दिखती है डाई के बाद। डाई डालने के बाद कुछ इस तरीके की क्लियर इमेज आपको दिखाई देगी, जिससे हम पता लगा सकते हैं कि कोरोनरी आर्टरी की कितनी और कौन सी ब्रांचों में कहाँ कहाँ ब्लॉक है, जैसे कि चित्र में आपको दिखाया जा रहा है। तो आइए जानते हैं किस तरीके से ब्लॉक होता है। ये नॉर्मल कार्डियक साइकिल चल रही है। अब ये जो आपको दिखाया जा रहा है ये कोरोनरी आर्टरी की ब्रांच है। इसमें इस तरीके से प्लग फॉर्मेशन हो जाता है। प्लग फॉर्मेशन होने की वजह से क्या होता है, ऑक्लूजन मतलब रुकावट आ जाती है। इसी को एम आई भी बोलते हैं। इसको ये प्रोसीजर होता है, इसे बोलते हैं P T C A, percutaneous transluminal coronary angioplasty. Balloon के माध्यम से इस प्लग को खोल दिया जाता है, जिससे कि ऑक्लूजन खुल जाता है। कभी-कभी क्या होता है, स्टंट डालना पड़ता है, इस तरीके का मेटल स्टंट भी डाल देते हैं। तो ये हो गया Angioplasty. अब बात करते हैं हम इको क्या होता है। echo cardiogram एक तरह से अल्ट्रासोनोग्राफी के सिद्धांत पे ही काम करता है। इसमें क्या करते हैं हम हार्ट के चैम्बर और हार्ट के वाल्व को देखते हैं कि हार्ट के चैम्बर में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है, हार्ट के वाल्व में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है, उसे इको कहते हैं। बिल्कुल same to same ultrasonography. Okay, thank you so much.